हाय गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज मैं फिर से चला आया कक्षा स्टैंडर्ड फोर में हिंदी का पाठ यानी रिमझिम फोर को लेकर। रिमझिम फोर का जो चैप्टर है नौ, Swatantra Ki Aur, उसका जो क्वेश्चन आंसर है वो डिस्कस करने के लिए आज मैं चला आया हूँ। तो देखो डे कौन सा है? डे है फिफ्टीन। कहानी से धनी ने गांधी जी की, गांधी जी से सुबह के समय बात करना क्यों ठीक समझा होगा? अच्छा, इसका आंसर क्या होगा? देखो, गांधी जी आश्रम में रोज सुबह पैदल घूमते थे। इस समय उनसे मिलना आसान था। उस समय उनके पास कोई काम नहीं होता था। फिर से देखो, गांधी जी आश्रम में रोज सुबह पैदल घूमते थे। इस समय उनसे मिलना आसान था। उस समय उसके पास कोई काम नहीं होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखो, धनी बिन्नी को देखभाल कैसे करता था? इसका आंसर होगा, वो बिन्नी को हरी हरी घास खिलाता था, उसके बर्तन में पानी डालता था, उसे आश्रम में घुमाता था और उसके साथ बातें करता था। फिर से देखो, वो बिन्नी को हरी हरी घास खिलाता था, उसके बर्तन में पानी डालता था, उसे आश्रम में घुमाता था और उसके साथ बातें करता था। नेक्स्ट क्या है, धनी को ये कैसे महसूस हुआ होगा कि आश्रम में कोई योजना बनाई जा रही है? इसका आश्रम आंसर, आश्रम में सभी लोग गांधी जी की साथ बैठकर गंभीर बात कर रहे थे। गांधी जी उन्हें कुछ ना कुछ निर्देश भी दे रहे थे। इन सबसे धनी को लगा कि आश्रम में कोई योजना बनाई जा रही है। फिर से देखो, आश्रम में सभी लोग गांधी जी के साथ बैठकर गंभीर बात कर रहे थे। गांधी जी उन्हें कुछ ना कुछ निर्देश दे भी दे रहे थे। इन सबसे धनी को लगा कि आश्रम में कोई योजना बनाई जा रही है। अच्छा, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या है देखो, ताकत के लिए गांधी जी ने कहा, जब मैं वापस आऊँगा तो मुझे खूब सारा दूध पीना पड़ेगा जिससे कि मेरी ताकत लौट आए। बताओ, खूब सारी ताकत और अच्छी सेहत के लिए तुम क्या-क्या खाओगे पियोगे? यहाँ पर देखो क्या है, चटपटी अंकुरित दाल इन स्प्राउट, गम समोसे, करारे गोलगप्पे, कुरकुरे मक्के की रोटी, खूबसूरत दाल, मसालेदार अचार, मी-, मीठा दूध, रसीला आम, अच्छा गर्मा गर्म साग, ठंडी आइसक्रीम, रंग बिरंगी टॉफी और ठंडा शरबत। यहाँ से ठीक कम देखो, चटपटी अंकुरित दाल, कुरकुरी मक्के की रोटी, खूबसूरत दाल, मीठा दूध, रसीला आम, गरम गरम साग, ठंडा शरबत, ये सब क्या है सेहत के लिए अच्छा है। इन सभी खाने से सेहत अच्छा ही होती है और जो है वो जंक फूड है, वो सेहत के लिए अच्छे नहीं है। तो आज यही तक स्टूडेंट्स, बाय।